राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज द्वाशी के दिन मैं आपको सुनाने जा रही हूं एकाशी व्रत पारन की कथा बंधों जिसे सुनने मातर से आपको एकाशी व्रत के पूरण फल की प्राफ्ति होगी बंधों यदि आपने हमारी यूटुब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वली सभी वीडियोस की जानकारी सब से पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जय तुलसी मा जरूर लिखें बोलो तुलसी माता की जय हो हमने आपके मुख से तुलसिक के पत्र और पुष्प का शुप महातम सुना जो भगवान विश्णु को बहुत ही प्रिय है अब हम आप से तुलसिक की पुन्य में कथा को सुनना चाहते हैं व्यास जी बोले ब्रहामनों पहले सकंद पुरान में मैं जो कुछ बतला आया हूँ वही यहां भी कहता हूँ शतानन मुनी के शिष्य कठोर व्रत का पालन करने वाले थे उन सब ने एक दिन अपने गुरु को प्रणाम करके परम पुन्य और हिप्त की बात पूछी शिष्यों ने कहा नात ब्रह्म बेताओं में शेष्ट आपने पुर्वकाल में ब्रह्मा जी के मुख से तुलसी जी के जिस कथा का श्रवन किया था उसको हम सब सुनना चाहते हैं शतानन जी बोले शिष्यगन तुलसी जी का नाम उच्चारन करने पर ही असुरों का दर्प दलन करने वाले भगवाम शिविश्नु प्रसन हो जाते हैं मनुष्य के पाप नश्ठ हो जाते हैं उन्हें अक्षे पुन्य की प्राप्ति होती है जिसके दर्शन मात्र से क्रोडों गोदान का फल प्राप्त होता है उस तुलसी का पूजन और वंदन लोग क्यों ना करें कल्यूग में संसार में वे मनुष्य धन्य है जिनके घर में शाल ग्राम शिला का पूजन संपन करने के लिए प्रति दिन तुलसी का व्रिक्ष भूतल पर लहे लहाता रहता है जो कल्यूग में भगवान शिक केशव की पूजा के लिए प्रित्वी पर तुलसी का व्रिक्ष लगाते हैं उन पर यदि यम्राज अपने किंकरों सहित रुष्ठ हो जाए तो भी वे उनका क्या कर सकते हैं तुलसी तुम अम्रित से उत्पन हुई हो और केशव को सदय ही प्रिय हो कल्यानी मैं भगवान की पूजा के लिए तुम्हारे पत्तों को चुनता हूँ तुम मेरे लिए वर्दाईनी बनो तुम्हारे शी अंगों से उत्पन होने वाले पत्त्रों और मंजरियों द्वारा मैं सदा ही जिस प्रकार शी हरी का पूजन कर सकूँ वैसा उपाए करो पवित्रंगी तुलसी तुम कलिमल का नाश करने वाली हो इस भाव के मंत्रों से जो तुलसी दलों को चुनकर उनसे भगवान वासुदेव का पूजन करता है उसकी पूजा का क्रोडो गुनाफल प्राप्त होता है देविश्वरी बड़े बड़े देवता भी तुम्हारे प्रभाव का गायन करते हैं मुनी, सिद, गंधर्व, पाताल निवासी, साक्षात, नागराज, शेश, संपूरन देवता भी तुम्हारे प्रभाव को नहीं जानते केवल भगवान विश्णु ही तुम्हारी महिमा को पूरन रूप से जानते हैं जिस समय खीर समुद्र के मंधन का उद्योग प्रारम हुआ था, उस समय शी विश्णु के आननद अंश से तुम्हारा प्रादुर्भाव हुआ था पुर्वकाल में शी हरी ने तुम्हें अपने मस्तक पधारन किया, देवी उस समय शी विश्णु के श्रीर का संपर्ख पाकर तुम्परम पवित्र हो गई, तुलसी मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ, तुम्हारे शी अंग से उत्पन पत्रों द्वारा जिस प्रकार शी हरी की पुजा कर सकूँ, ऐसी क्रिपा करूँ, जिस से मैं निर्विघंता पुर्वक परम गती को प्राप्थ हूँ, साक्षात शी कृषन ने तुम्हें गोमती तड़ पर लगाया और बढ़ाया था, व्रिंदावन में विचरते समय उन्हों ने संपूरन जगत और गोपि का वद करने के उदेश्य से सर्यू के तक पर तुम्हें लगाया था, तुलसी देवी मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ, शीराम चंद्र जी से व्योग हो जाने पर अशोक वाटिका में रहते हुए जनक किशोरी सीथा ने तुम्हारा ही ध्यान किया था, जिस से उन्हें पुर्वकाल में हिमालने परवत पर भगवान शंकर की प्राप्ति के लिए पारवती देवी ने तुम्हें लगाया और अपने अभिष्ट सिद्धी के लिए तुम्हारा सेवन किया, तुलसी देवी मैं तुम्हें नमस्कार करता हूँ, सम्पूरन दिवंगनाओं और किनर दूस्वपन का नाश करने के लिए नंदन वन में तुम्हारा सेवन किया था, देवी तुम्हें मेरा नमस्कार है, धरम अरन्य गया में साक्षात, पित्रों ने तुलसी का सेवन किया, दंडक अरन्य में भगवान शिराम जंजी ने अपने हिस साधन की इच्छा से परम अवित्र तुलसी का व्रिक्ष लगाया लक्षमर और सीता ने भी बड़ी भक्ति के साथ उसे पोसा जिस प्रकार शास्त्रों में गंगा जी को त्रिभुवन व्यापिनी कहा गया है उसी प्रकार तुलसी देवी भी संपूरन चराचर जगत में दिश्टी कोचर होती है तुल तुलसी के सेवन से ब्रह्म हत्या भी दूर हो जाती है तुलसी के पत्ते से टपकता हुआ जल जो अपने सिर पर धारन करता है उसे गंगा शनार और दस गोदान का फल प्राप्त होता है देवी मुझ पर प्रसंद हो वो देविश्वरी हरी प्रिये मुझ पर प्रसंद हो ज जो इस तुलसी मा की कथा को सुनता है, भगवान शी विश्णू उसके 32 अप्राद चमा कर देते हैं। बाले अवस्था, कुमार अवस्था, जवाने और बुढ़ापे में जितने पाप किये जाते हैं, वे सब तुलसी स्तोत्र के पाट से नश्ठ हो जाते हैं। तुलसी के स्तोत्र से संतुष्ठ होकर भगवान सुक और अभ्यूदे प्रदान करते हैं, जिस घर में तुलसी जी की इस कथा को सुना जाता है, पढ़ा जाता है, उसका कभी अशुप नहीं होता, उसका सब मंगल ही होता है, किंचित भी अमंगल नहीं होता, उसके लिए सदा सुकाल बना रहता है, वह घर प्रचुद धन धानने से भरा रहता है, तुलसी जी की इस कथा को सुनने से मुनश्य के रिदय में भगवान विश्णू के प्रती अविचल भक्ती होती है, उसका वैश्णवों से कभी वियोग नहीं होता, इतना ही नहीं, उसकी बुद्धी क कभी अधरम में प्रवित नहीं होती, जो द्वाशी की रात्री में ज्यागरन करके तुलसी जी की इस कथा का पाठ करता है, उसे करोडों तीर्थों के सेवन का फल प्राप्त होता है, बोलो विश्णू भगवान की जये, तुलसी माता की जये, राधे राधे, जये श्री प्रश्णा, बंधू, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें, धन्यवाद